हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो कल का दिन जो है नेपाल क्रिकेट टीम के लिए बहुत ही बड़ा दिन होने वाला है और कल दो मैच नेपाल की क्रिकेट टीम के है, दोनों दुबई के विरुद्ध हैं और दोनों ही दुबई में खेला जाएगा। तो कल का दिन जो है नेपाली क्रिकेट के लिए बहुत ही बड़ा दिन है और कल अगर नेपाल सीनियर टीम दुबई से जीत जाती है तो सीधे 2023 वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई के लिए रास्ता आसान बन जाएगा। और अगर जूनियर टीम दुबई से जीत जाती है अंडर नाइनटीन टीम तो सीधे वर्ल्ड कप में 2024 का अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में नेपाल के सीधा क्वालिफाई कर पाएगा। तो कल नेपाली टीम के लिए बहुत ही बड़ा दिन है और अभी तक ये निश्चित नहीं हुआ कि नेपाल का सीनियर टीम का सबसे बड़ा बॉलर संदीप लामिछाने खेल कल के मैच में खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, ये अभी तक डिसीजन नहीं हुआ है। तो कल नेपाली क्रिकेट टीम के लिए बहुत बड़ा दिन है और हम आशा रखते हैं कि कल का दिन अच्छा रहे नेपाली क्रिकेट टीम के लिए। दोनों ही सीनियर जूनियर दोनों ही टीम नेपाल का जीत के साथ अपना आगाज़ आगे बढ़ाए और दोनों ही टीम के लिए बहुत महत्वपूर्ण टीम मैच है। और वैसे ही नेपाल की तरह ही दुबई के लिए भी कल का मैच जो है दोनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण मैच है, क्योंकि दो मैच लगातार हारने के बाद दुबई का सीनियर टीम में भी खलबली मची हुई है और जूनियर टीम भी नेपाल दुबई का अच्छा फॉर्म में है। तो कल का मैच दोनों ही टीमों के लिए बहुत ही अहम मैच होने वाला है। फिर कल देखते हैं क्या होता है। धन्यवाद।